पूरे जिले में इंदनों डीजल पैट्रोल की कमी देखे जा रही है और यही कारण है कि लोग डीजल पैट्रोल की खरीजी के लिए पैट्रोल पंपल लाइन लगाए हुए बैठे हुए हैं ऐसे हालात में लोगों को जहां भारी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है तो वहीं पंप संचालकों का कहना है कि उपर से ही सप्लाई नहीं आने के कारण इस तरह के हालात निर्मित हो रहे हैं इतना ही नहीं विशेश रूप से किसानों के लिए इननों खेती के लिए डीजल की आवशकता है और ऐसे में वो अपनी अपने कैन लेकर के पैट्रोल पंप पर कतार लगाए बैठे हैं डीजल की उपलब दिता होने के बाद ही उनकी कतारों के लिहाज से उन्हें डीजल दिये जाने की बाद कही जा रही है मालमों की इननों पंचायत निर्वाचन नगरीने काई निर्वाचन भी चल रहा है ऐसे में शेशिन की द्वारा स्टॉक रखी जाने की निर्देश दिये जाते हैं इसके साथ ही उपर से डीजल पेट्रोल की सप्लाई कम होने से इस तरह के हालात निर्मत हो रहे हैं और हालात निर्मत होने से सभी को समस्याओं का सामना भी करना पड़ रहा है ये हालात दमों के मुक्छाले के पैट्रो पंप की अकेले नहीं है बलकि दमों जिले के गरामि bilingual अंचलों में भी इसी तरह की हालात हैं ते लोग कतार में लगकरके पैट्रोल और डीजल के लिए लगातार परेशान हो रहे हैं ऐसे आलात में समस्या का कब तक समाधान होगा यह तो कहना मुश्किल है क्योंकि जैसे ही सप्लाई सही तरीके से आने लगेगी वैसे ही समस्याओं का समाधान भी हो सकेगा फिलहाल पेट्रोल पंपों पर इस तरह की भीर देखी जा रही है क्या कुछ कहना है यहाँ पर आने वारी लोगों का किसानों का आम जंता का और पेट्रोल पंप संचालकों का आपको सुना दिते हैं बीरो रिपोर्ट के साथ आजय दुबे की रिपोर्ट अब यहां तक अभी तक कोई पंप जा रहे थे अभी यहां पंप पे आए क्या कह रहे हैं कितने पंपों पे आपने चेक किया नाम है आपका कहां से कहां जा रहा है तर्ण डेज़न्द कुमार जैन कहां से कहां जा रहा देजिसे घनेसपुर हर वाह यहां। आपनों समयावत है चाहा खात को होई चाहा भीट को होई कचुप होई ये इसी परेशान होने पड़ाते हैं यह उपर से ही त्राइसे आये हैं जिसका हम से सप्लाइब हो पा रहे हैं और हाला कि आपको देख रहे हैं कि कतार बहुत लंबी लेकिन सबको परयाप्त मात्रा में जितना हम से हो सकता है हम तकी मदद करेंगे और अपात काली वाहनों के लिए भी हमारे पास परयाप्त स्टॉप लेकिन सब्सक्राइब हो इसका कारण से यह लंबी कता लागी क्या नाम है सब्सक्राइब